तो स्वागत है आप सभी का Gyapan Academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। सो फाइनली आज का ये वीडियो ज़्यादा लंबा नहीं होने वाला है, छोटा होगा, शॉर्ट आप यूँ कह सकते हैं, लेकिन काफ़ी इंपॉर्टेंट आप लोगों के एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, क्योंकि आज के इस वीडियो में जो हम लोग क्लास ट्वेल्थ के उर्दू का चैप्टर पढ़ने वाले हैं, ये छोटा पैकेट में बड़ा धमाका है। यानी कि आप लोगों के एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से ये तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है ही है, और उसके बाद से काफ़ी मज़ेदार भी है, इंटरेस्टिंग भी है, क्योंकि ये चैप्टर एक नज़्म है। ठीक है, इस नज़्म को वाकई में लिखा गया है, जो नज़्म निगार है यानी कि इस नज़्म के लिखने वाले वो हैं अमीक hanfi। तो थोड़ा अमीक hanfi के बारे में जान लेंगे, क्योंकि कुछ कुछ डिटेल इनके बारे में आप लोगों के बुक में दिया गया है, तो थोड़ा डिटेल्स हम लोग देख लेंगे, इनके बारे में जो भी जानकारी दिया गया है वो ज़रा समझ लेंगे, क्योंकि राइटर से क्वेश्चन पूछा जाता है, बहुत ही कम चैप्टर से पूछा जाता है। तो ये नज़्म मैं आप लोगों को पढ़कर उसका अर्थ बताऊँगी और आप लोगों को पता चलेगा कि ये नज़्म आखिर क्या खेती पर ही लिखा गया है, खेती इस नज़्म का टाइटल है, तो क्या खेती पर ही ये नज़्म लिखा गया है या फिर खेती का सहारा लेकर किसी और चीज़ की तरफ मतलब इशारा किया गया है। ठीक है, आखिर इस नज़्म को लिखने का मकसद क्या है, कौन से टॉपिक के ऊपर ये नज़्म लिखा गया है, ये आप लोगों को पता चलेगा। इस नज़्म का मेन कैरेक्टर, मरकज़ी किरदार कौन है, बड़ा ही मज़ेदार ये नज़्म है, ये आप लोगों को हर एक चीज़ मैं आप लोगों को आगे बताऊंगी और समझेंगे हम लोग। लेकिन सबसे पहले ज़रा अमीक hanfi के बारे में जान लेते हैं। वीडियो को कंप्लीट देखना है बिना स्किप किए, ताकि हर एक पॉइंट आप लोगों को समझ में आए और इस चैप्टर से कोई भी किसी भी तरह का क्वेश्चन पूछे तो आप लोग उसको छोड़ कर नहीं आए, बल्कि हंड्रेड परसेंट करेक्ट बना कर आए। ठीक है, तो चलिए आज की इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। और स्टार्टिंग में लाइक शेयर करना आप लोग को नहीं भूलना है, फटाफट लाइक कर दे, जितना ज़्यादा हो सके शेयर कर दे। चैनल पर अगर आप लोग नए नए आए हुए हैं, हमारे वीडियोस को पहली बार देख रहे हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल ऑन कर लीजिएगा, ताकि जब भी वीडियो अपलोड हो तो नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। अगर आप लोग को लग रहा है कि मैं फास्ट बोल रही हूँ तो आप लोग वीडियो को स्लो कर लीजिएगा, और अगर आप लोगों को लग रहा है कि मैं स्लो बोल रही हूँ तो आप लोग वीडियो को फास्ट कर लीजिएगा। ठीक है, जूम इन जूम आउट का भी सिस्टम है, यूट्यूब ने फीचर्स दे रखा है, तो फीचर्स का लाभ उठाइए। क्वालिटी अगर आप लोगों को लग रहा है कि जो भी मैं बोर्ड पर लिखी हूँ ये धुंधला दिख रहा है अगर आप लोगों को, तो क्वालिटी बढ़ा लीजिए, सेवन ट्वेंटी पिक्सल नहीं तो टेन एटी पिक्सल में कर कर देखिए, एकदम साफ और क्लियर दिखाई देगा। ये नुक्ता जो मैं डाली हूँ बिंदु बिंदु वो सब कुछ दिखाई देगा एकदम क्लियर। ठीक है, तो क्वालिटी बढ़ा कर देखिए अगर आप लोग को धुंधला दिख रहा है तो। ठीक है, उसके बाद से जूम इन जूम आउट भी कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो सबसे पहले समझते हैं अमीक hanfi के बारे में। देखिए, इनका रियल नेम है अब्दुल अजीज़ hanfi। क्वेश्चन पूछा जा चुका है बहुत बार, इनफैक्ट अभी जो एग्जाम हुआ था ट्वेल्थ क्लास बोर्ड का जो एग्जाम हुआ था ट्वेल्थ क्लास का, इसमें भी पूछा गया था। तो अमीक hanfi का रियल नेम क्या है? अब्दुल अजीज़ hanfi, याद रखिएगा। अब्दुल अजीज़ hanfi यानी कि अमीक hanfi की पैदाइश हुई थी उन्नीस सौ अट्ठाईस ईस्वी में मध्य प्रदेश के ज़िला इंदौर के मियो छावनी में, याद रखिएगा एमपी यानी कि मध्य प्रदेश के ज़िला इंदौर के मियो छावनी में उन्नीस सौ अट्ठाईस ईस्वी में Amiq hanfi की पैदाइश यानी कि इनका जन्म हुआ था। इन्होंने एमए किया तारीख़ व सियासत इस मजमून से, यानी कि तारीख़ का मतलब क्या होता है हिस्ट्री, सियासत का मतलब होता है पॉलिटी, यानी कि हिस्ट्री और पॉलिटी से इन्होंने एमए किया है, ठीक है। फ़लसफ़ा, मौसीकी और अदबियात से इनका खासा दिलचस्पी था, यानी कि फ़लसफ़ा फ़िलासफ़ी, मौसीकी यानी कि म्यूज़िक और अदबियात यानी कि लिटरेचर। तो ये फ़लसफ़ा, मौसीकी और अदबियात से इनको काफ़ी दिलचस्पी था, ये भी याद रखिएगा। क्वेश्चन तो आज तक नहीं पूछा गया है, लेकिन हो सकता है कि आप लोगों के समय पूछ दे, तो याद रखना है। ऑल इंडिया रेडियो में ये काम किए थे स्टेशन डायरेक्टर के तौर पर, ठीक है। और यहाँ से मतलब ऑल इंडिया रेडियो से स्टेशन डायरेक्टर के तौर पर ही इनका सुबुकदोश, मतलब ये रिटायर भी हुए थे, सुबुकदोश हुए थे। तो ये भी इंपॉर्टेंट पॉइंट है, यहाँ तक ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है। ऑल इंडिया रेडियो स्टेशन में ये स्टेशन डायरेक्टर के तौर पर नौकरी किए थे और उसी पोस्ट से यानी कि स्टेशन डायरेक्टर के पोस्ट से ही ये रिटायर हुए थे, सुबुकदोश हुए थे। और इनका पहला मजमुआ यानी कि पहला किताब का नाम याद रखिएगा संग पैराहन, और सबसे इम्पॉर्टेंट है संग पैराहन, भूलिएगा नहीं, कभी नहीं भूलना है, ज़िंदगी में नहीं भूलना है। संग पैराहन ये जो है ना Amiq hanfi का पहला मजमुआ यानी कि पहला किताब है। और अगर आप लोगों को विश्वास नहीं हो रहा है तो अभी जो 12th क्लास का एग्ज़ाम हुआ बोर्ड का, आप लोग उठाकर क्वेश्चन पेपर देखिए, क्वेश्चन यहाँ से पूछा गया है। क्वेश्चन पूछा गया था कि Amiq hanfi का पहला मजमुआ कौन है, या फिर नीचे ऑप्शन दिया था, मतलब नीचे चार ऑप्शन दिया था और उसमें संग पैराहन दिया था, और क्वेश्चन पूछा गया था कि Amiq hanfi का मजमुआ कौन है। या तो पहला मजमुआ पूछेगा, नहीं तो मजमुआ पूछेगा, नहीं तो डायरेक्ट इस तरह से यही मजमुआ दे देगा, किताब दे देगा, कहेगा कि संग पैराहन किसका मजमुआ है, ठीक है। तो ऑप्शन में दिया रहेगा Amiq hanfi। मतलब कि ये याद रखना है आप लोगों को, पहला मजमुआ यानी कि पहला किताब का नाम है संग पैराहन, जिसको Amiq hanfi द्वारा तैयार किया गया था। Amiq hanfi का लिखा हुआ पहला किताब संग पैराहन है। अब घुमाकर किसी भी तरीके से पूछे, खकोर कर पूछे, आप लोग सही सही आंसर बता सकते हैं। अगर क्वेश्चन पूछेगा कि Amiq hanfi का पहला मजमुआ कौन है, तो ऑप्शन में दिया रहेगा संग पैराहन, धीरे से टिक कर दीजिएगा। अगर इस तरह से भी क्वेश्चन पूछता है कि संग पैराहन जो है ना ये किसका मजमुआ है यानी कि किसका किताब है, तो ऑप्शन में दिया रहेगा Amiq hanfi। आप लोग लगा, लगा नहीं सकते हैं, बेशक लगा सकते हैं। या फिर क्वेश्चन अगर इस तरह से भी पूछता है कि Amiq hanfi का मजमुआ कौन है, तो ऑप्शन में दिया रहेगा संग पैराहन, उसको धीरे से टिक करना है, ठीक है। मैं चाहती हूँ कि कहीं से भी किसी भी तरीके से घुमा कर क्वेश्चन पूछे तो आप लोग फंसे ना, बल्कि हंड्रेड परसेंट टिक करेक्ट लगा कर आएँ, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। तवील नज़्म यानी कि Amiq hanfi ने कुछ ऐसी नज़में लिखी जो बहुत ज़्यादा तवील थी, यानी कि बहुत ही ज़्यादा लंबी थी। तो इनकी तवील नज़मों का नाम आप लोगों के बुक में दिया गया है, जैसे कि सिंदबाद, शहज़ादा, सब गश्त, सूरतुन नाकूस, ठीक है। ये सभी इनकी तवील नज़में हैं और इनके उस्ताद यानी कि टीचर का नाम रजब अली ख़ान था, ये भी याद रखना है आप लोगों को, क्वेश्चन पूछ सकता है, ठीक है। तनकीदी किताबें भी इनका है, जैसे कि शोले के शनाख्त और शेर चीज़ दे शेर चीज़ देगरस्त, ये जो है ना ये दोनों इनकी तनकीदी किताबें हैं। तनकीद का मतलब क्या होता है ये मैं आप लोग को ऑलरेडी बता चुकी हूँ। अब आप लोग हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर बताइए कि तनकीद किसे कहते हैं, ठीक है। और तनकीदी किताबें आप लोगों को ये दोनों तनकीदी किताबों का नाम याद रखना है। फिलहाल अभी आप लोग कमेंट बॉक्स में ये लिखकर बताइए कि तनकीद किसे कहते हैं, क्योंकि मैं आप लोग को बहुत बार बचा बता चुकी हूँ, ठीक है। Amiq hanfi का इंतकाल हो गया था उन्नीस सौ अट्ठासी ईस्वी में दिल्ली में। तो यहाँ पर फाइनली बस इतना ही डिटेल्स दिया गया था Amiq hanfi के बारे में, सारी जानकारी मैं आप लोगों को बोर्ड पर लिखी थी, बता ही दी। अब चलिए मैं आप लोगों को ये नज़्म यानी कि कविता को पढ़कर उसका अर्थ यानी कि मीनिंग बता देती हूँ। हालांकि चैप्टर से तो क्वेश्चन नहीं पूछा गया है, सिर्फ इतना पूछा गया है कि Kheti, ये जो Kheti नाम का नज़्म है इसका मरकज़ी किरदार कौन है, यानी कि मेन कैरेक्टर कौन है, किस पर ये नज़्म यानी कि कविता लिखा गया है। तो याद रखना है ये जो Kheti Nazm है ना इसका मरकज़ी किरदार मेन कैरेक्टर वो है वक्त। यानी कि अगर आ, आप लोग इसका टाइटल, ये नज़्म का टाइटल सुनकर आप लोगों को लग रहा होगा कि इसमें खेती जैसा कुछ बात बताया गया होगा, लेकिन ऐसा नहीं है। खेती से रिलेटेड है, लेकिन खेती को निशाना बनाकर कि वक्त की तरफ इशारा किया गया है। यानी कि जिस तरह हम सभी इंसान खेती करते हैं, अपने खेत में फसल को बोते हैं, उसको उगाते हैं, पालते हैं, पानी डालते हैं, पालते पोसते उसको उगाते हैं, बड़े करते हैं, ठीक है, और जब फसल तैयार हो जाता है तो उसको हम लोग काट लेते हैं। उसी तरीके से जिस तरह इंसान फसल की खेती करता है, उसी तरीके से वक्त इंसानों की खेती करता है। वक्त भी इंसानों को बढ़ने, फलने, फूलने, अपनी ज़िंदगी में सब कुछ करने का मौका देता है। लेकिन एक वक्त के साथ जब इंसान भी फसल की तरह तैयार हो जाते हैं तो वक्त जो है ना फसल की तरह इंसानों को भी काट लेता है, यानी कि हम इंसानों की भी मौत हो जाती है, ठीक है। कुल्लो नफ्सिन ज़ायक़तुल मौत, आप लोग जानते होंगे हर इंसान को, हर जानदार को मौत का मज़ा चखना है, ये कभी नहीं भूलना है आप लोगों को, ठीक है। तो वही बात है, इस Kheti Nazm में जो है ना वक्त को मरकज़ी किरदार बनाया गया है, यानी कि मेन कैरेक्टर बनाया गया है। यानी कि ये जो नज़्म लिखा गया है किस टॉपिक पर लिखा गया है, तो वक्त यानी कि टाइम, समय पर लिखा गया है। देखिए मैं आप लोगों को पढ़कर बता रही हूँ, ज़्यादा लंबा नहीं है, दो दो चार दो छः दो आठ दो दस ग्यारह, ग्यारह लाइन का ये नज़्म है, बहुत ही आसान है। देखिए पढ़ रही हूँ मैं, सुनिएगा आप लोग ध्यान से। वक्त की खेती है हम, वक्त बोता है, उगाता, पालता है और बढ़ने के मौक़े भी हमें देता है वक्त। आप लोग देख सकते हैं लिखा गया है कि वक्त की खेती है हम, यानी कि हम सभी इंसान जो है ना वक्त की खेती है। वक्त बोता है यानी कि हम लोग पैदा होते हैं, उगाता है यानी कि हम लोग बड़े होते हैं, पालता है हम आप लोग, हम अपनी ज़िंदगी में जो चाहे कर सकते हैं। वक्त बोता है, उगाता है, पालता है और बढ़ने के मौक़े भी हमें देता है वक्त, यानी कि बढ़ने, पढ़ने, सब कुछ करने का मौका देता है हमें वक्त, सबको ज़र्रे बनाने की इजाज़त मरहमत करता है और नाचने देता है बादशाह की मौज़ों के साथ, झूमने देता है सूरज की किरण की हमदमी में, चांदनी पीकर हमें बदमस्त होता पाके खुश होता है वक्त। हम अगर अंजाम कार काट लेता है हमें, हम भला आखिर उसके लुकमे, हम भला आखिर उसकी फसल। बस ख़त्म। यहाँ पर यही बात बोला जा रहा है कि वक्त जो होता है ना, हमें बोता है, उगाता है, पालता है और अपनी ज़िंदगी में बढ़ने और सब कुछ करने का मौका देता है। हम अपनी ज़िंदगी में जो चाहे कर सकते हैं, अपनी ज़िंदगी में पढ़ लिख कर कुछ बने या फिर या आवारा की तरह घूमें, न, नाकाम और नकारा फिरें, ठीक है, अपने ज़िंदगी में यूं ही आवारा फिरें या फिर कोई सफल इंसान बन जाए, ठीक है, अपनी ज़िंदगी में जो चाहे करें आप करें, लेकिन एक वक्त ऐसा आता है जहाँ पर हम भी फसल की तरह तैयार हो जाते हैं, यानी कि हम सभी इंसान जो है ना फसल की तरह तैयार हो जाते हैं और वक्त जो है ना हमें देखकर, हमें पाकर खुश होता है कि चलो अब इसका वक्त आ गया है, यानी कि फसल काटने का वक्त आ गया है, ठीक है। जिस तरह हम लोग फसल को देखकर खुश होते हैं कि फसल कितना अच्छा तैयार हो गया, अब काट लिया जाएगा, उसी तरीके से वक्त जो है ना हम इंसानों को भी देखकर खुश होता है कि अब इसका वक्त आ गया है, यानी कि अब फसल तैयार हो चुका है, अब इसको काट लेना है। और हम भला आखिर उसकी लुकमे बन जाते हैं, यानी कि आखिर में हम वक्त के लुकमे बन जाते हैं। वक्त जो है ना हमें फसल की तरह काट लेता है और हमारी मौत हो जाती है, ठीक है। और फाइनली यहाँ पर हो जाता है Kheti नाम का नज़्म कंप्लीट। छोटा था लेकिन बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार था। Kheti का निशाना बनाकर वक्त की तरफ इशारा किया गया था और लोगों को मौत के जो ज़िंदगी का सबसे बड़ा सच है उसके बारे में बताया गया था, ठीक है। तो I hope आप लोगों को ये नज़्म समझ में आया होगा। कैसा लगा आज का ये वीडियो और पूरा चैप्टर समझ में आया कि नहीं, और पूरा चैप्टर कैसा था, राइटर के बारे में तो हम लोग समझ ही गए और नज़्म तो पूरा कंप्लीट कर लिए, यानी कि पूर्ण रूप से ये यहाँ पर चैप्टर नंबर 14 कंप्लीट होता है। कमेंट बॉक्स में लिखकर बताइएगा कि समझ में आया कि नहीं, और वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। फटाफट वीडियो को लाइक करें और जितना ज़्यादा हो सके आप लोग शेयर करें, जितना ज़्यादा हो सके अपने पड़ोसी, अपने दोस्तों के पास, जितने भी आप लोग को छोटे बड़े भाई बहन रिश्तेदार है चाहो तो आप शेयर कर दीजिए। और अगर आप लोग चैनल पर नए नए आए हुए हैं, हमारे वीडियोज़ को पहली बार देख रहे हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल ऑन कर लीजिएगा, ताकि जब भी, भी वीडियो अपलोड हो तो नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचे। तो चलिए आज की इस वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं। अगर आप लोग यहाँ तक स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो कोई दिक्कत नहीं है, ले लीजिए फटाफट स्क्रीन शॉट। फाइनली इसका पीडीएफ भी अपलोड कर दिया जाएगा टेलीग्राम पर फ्री ऑफ कॉस्ट, तो अगर आप लोग टेलीग्राम से जुड़े हैं तो वहाँ से डाउनलोड कर लीजिएगा। अगर नहीं जुड़े हैं तो Gyapan academy official Telegram channel का नाम है, आप लोग सर्च करके भी ज्वाइन कर सकते हैं, नहीं तो टेलीग्राम चैनल का लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी डाल दिया गया है। आप लोग डिस्क्रिप्शन में लिंक डिस्क्रिप्शन को खोल करके लिंक पर क्लिक करके आसानी से आप लोग टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं और वहाँ पर इसका पीडीएफ भी ले सकते हैं, ठीक है। तो चलिए इसी के साथ मैं आप सभी लोगों से विदा लेती हूँ। बाय बाय, टेक केयर। फिर मिलेंगे हम लोग अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।